आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Carbon occurs as the native element in the earth's crust in the form of diamond, methane, carbon dioxide, gas carbon. तो हमसे बोला जा रहा है अर्थ क्रस्ट में कार्बन किस फॉर्म में मोस्टली ऑकर होता है, यानी कि रहता है, ठीक है। सो अर्थ क्रस्ट में मतलब कार्बन सॉलिड फॉर्म में रहेगा, है ना, कार्बन सॉलिड फॉर्म में रहेगा। सो अर्थ के क्रस्ट में यानी कि धरती के अंदर, सो धरती के अंदर कार्बन जनरली हम लोग पाते हैं, अम, डायमंड के फॉर्म में, नहीं तो ग्रेफाइट के फॉर्म में। ये दोनों ही क्या है, कार्बन के एलोट्रोप्स हैं। एलोट्रोप्स मतलब जब कोई एक एलिमेंट एक दो से ज़्यादा फॉर्म में एग्जिस्ट करे, दो या दो से ज़्यादा फॉर्म में एग्जिस्ट करे, तो उसे हम लोग एलोट्रोप बोलते हैं। सो ये डायमंड और ग्रेफाइट कार्बन के एलोट्रोप्स हैं, यानी कि कार्बन इन दोनों फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। सो नेटिव स्टेट मतलब सिर्फ कार्बन रहना चाहिए उसमें, है ना। सो अब ऑप्शंस देख लेते हैं हम लोग। सो ऑप्शन ए डायमंड बोल रहा है, अभी अभी मैंने बताया कि डायमंड एग्जिस्ट करता है, मतलब कार्बन डायमंड के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है अर्थ के क्रस्ट में, धरती के अंदर। हम लोग तभी तो माइन करके डायमंड को निकालते हैं। सो हाँ, ए तो हमारा आंसर होगा। Now B says methane, methane तो गैस के फॉर्म में और ये नेटिव फॉर्म नहीं हुआ कार्बन का, क्योंकि मीथेन क्या होता है, सी एच फोर। सो ये तो कार्बन का नेटिव फॉर्म नहीं है। Now third option is carbon dioxide, again ये गैस है और ये है सी ओ टू, तो ये कार्बन का नेटिव फॉर्म नहीं है। अब फोर्थ इज गैस कार्बन, नहीं, अर्थ क्रस्ट में जो कार्बन रहती है हमारी वो सॉलिड फॉर्म में रहती है, डायमंड और ग्रेफाइट के फॉर्म में, ठीक है। सो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। सो आंसर क्या होगा हमारा, diamond, that is A.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।